देश में दीपावली की तैयारियाँ शुरू हो गई हैं। इसी बीच खाद्य तेलों के अधिक दामों से जूझ रहे उपभोक्ताओं के लिए बड़ी खबर सामने आई है। उम्मीद की जा रही है कि महँगाई से परेशान लोगों को त्योहारी सीजन में कुछ राहत मिल सकती है, जिसके तहत दीपावली में खाद्य तेलों के दामों में गिरावट होने का अनुमान है। लेकिन ये गिरावट एक तरफ जहाँ उपभोक्ताओं के लिए राहत की खबर लेकर आई है, तो वहीं दूसरी तरफ देश के किसानों के लिए चिंता भी लेकर आई है। दरअसल अनुमान लगाया जा रहा है कि आगे आने वाले दिनों में खाद्य तेल की कीमतों पर दबाव बना रह सकता है। भारत का पाम oil आयात एक महीने पहले की तुलना में अगस्त में लगभग दोगुना होकर 11 महीने के उच्चतम स्तर पर पहुँच गया है। इसके पीछे का कारण है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में लगातार दामों का गिरना और मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच पाम तेल बेचने की छिड़ी जंग के चलते आयात में इजाफा हुआ है, जिसके चलते कीमतों पर दबाव बनता दिखाई दे रहा है। दुनिया के सबसे बड़े खाद्य तेल आयातक द्वारा पाम oil की अधिक खरीद से इसके वायदा कारोबार को समर्थन मिल सकता है। वहीं शीर्ष उत्पादक इंडोनेशिया को बैलूनिंग इन्वेंट्री को कम करने में मदद मिल सकती है। औसत अनुमान के अनुसार अगस्त में भारत का पाम oil आयात एक महीने पहले से चौरानवे फीसदी बढ़कर एक दशमलव जीरो तीन मिलियन टन तक पहुँच गया है। वहीं अन्य तेलों की तुलना में पाम oil काफी किफायती हो गया है। पिछले महीने कीमतों में अंतर तेजी से बढ़ा है। कच्चे पाम oil की पेशकश लागत बीमा और माल ढुलाई सहित 1011 डॉलर प्रति टन पर की जा रही है, जबकि कच्चे सोया तेल के लिए 1443 डॉलर की तुलना में ये काफी कम है। अक्टूबर के अंत तक शुल्क मुक्त निर्यात की अनुमति देने के इंडोनेशिया के कदम ने बाजार में सप्लाई को बढ़ा दिया है और कीमतों में कमी ला दी है। अप्रैल मई में इंडोनेशिया निर्यात को प्रतिबंधित कर रहा था। अब ये हो गया है कि स्टॉक को घटाने के लिए बाजार में बाढ़ आ गई है। भारत सरकार द्वारा आयात शुल्क कमी के आदेश की सीमा बढ़ाने से आयात आगे भी बड़े पैमाने पर हो सकता है, जिससे नई फसल को लेकर बाजारों में आने वाले किसानों को फसल के दाम उनकी सोच से काफी कम मिल सकते हैं और अगली फसल के लिए फिर किसान दो बार सोचेगा। जानकारों का कहना है कि सरकार को चाहिए कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में तेलों के दाम ज्यादा गिरने पर आयात शुल्क के बारे में उचित निर्णय ले, अन्यथा सरकार की भारत को तेलों के मामले में आत्मनिर्भर बनाने का सपना कैसे पूरा होगा। Bureau report, market times TV.